Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम एक्सरसाइज 10.3 का क्वेश्चन नंबर 11, 12 और 13 देखेंगे। एक्सरसाइज फिनिश करेंगे। देखिए क्या करना है, इंटीग्रेट करना है 1 से 4। क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं भाई, एफ एक्स डी एक्स, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। जबकि एफ एक्स की वैल्यू क्या गिवन है, सेवन एक्स प्लस थ्री है। अगर ये कंडीशन है कि 1 से 3 के बीच में है एक्स, 1 से 3 है तो ये है, और एट एक्स लेंगे, एफ एक्स को यूज में लेंगे जब 3 से 4 है एक्स, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको 1 से 4 है तो 1 से 3 और 3 से 4 में तोड़ लेंगे, इसको ब्रेक करेंगे 1 से 1 से 3 में, ठीक है। अब 1 से 3 में और प्लस 3 से 4 में, लास्ट कहां जाना है, 4। 1 से 3 की बात करें और एफ एक्स की बात करें तो 1 से 3 के लिए एफ एक्स हमने क्या लेना है, ये, तो सेवन एक्स प्लस थ्री लिखेंगे, seven x plus three d x plus, अब 3 से 4 में बात करें तो एफ एक्स क्या लेंगे, एट एक्स, तो यहां एट एक्स लिखेंगे डी एक्स। क्लियर भाई। अब इसको इंटीग्रेट कर देंगे सिंपली, बस सेवन एक्स का क्या हो जाएगा, seven x square by two, three का क्या हो जाएगा थ्री एक्स, और लिमिट अप्लाई कर देंगे 1 से 3, प्लस यहाँ पे एट एक्स है तो eight x square by two हो जाएगा, और इस पे लिमिट अप्लाई कर देंगे 3 से 4। देखो ये कट रहा है तो काट ले भाई, 2 से ये 2 चौक 8, यानी कि फोर एक्स स्क्वायर पे अब हमने लिमिट अप्लाई करनी है। पहले ये करें तो 3 अप्लाई करेंगे तो सेवन इंटू ये 9 बढ़ जाएगा, 3 का स्क्वायर बाई टू प्लस ये 9 आ जाएगा यहाँ से माइनस 1 अप्लाई करें, अपर लिमिट कर दी माइनस लोअर लिमिट, तो ब्रैकेट लगा ले भाई ताकि मिस्टेक ना हो। 1 रखेंगे तो सेवन बाई टू आएगा यहाँ से, भाई 1 का स्क्वायर तो 1 ही आना है, प्लस यहाँ से 3 आ जाएगा, ये हो गया। अब इसको कर लें सोल्व, प्लस यहाँ पे देखें तो फोर एक्स स्क्वायर है, इसमें 4 रखेंगे तो 4 का स्क्वायर कितना 16, और 16 इंटू फोर, फोर इंटू सिक्सटीन हो जाएगा, माइनस भाई 4 और ये 4 का स्क्वायर 16 माइनस लोअर लिमिट, तो 4 इंटू 3 का स्क्वायर यानी कि 9 आ जाएगा, ठीक है। अब इसको सोल्व कर दें तो ये कितना हो गया sixty three by two plus nine minus seven by two, इस ब्रैकेट को खोल लें, प्लस माइनस माइनस का 3 और प्लस ये कितना हो गया 16 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 64 माइनस 36, ठीक है भाई। अब यहां देखें तो ये कितना हो गया सिक्सटी थ्री बाई टू और माइनस का सेवन बाई टू और 9 में से 3 जाएगा प्लस का 6 बचेगा। अब यहां देखें प्लस यहां से कितना बच जाएगा ये 8 और ये कितना बचेगा भाई 2, ठीक है, 28 बच गया। अब हम क्या कर लें, इस ब्रैकेट को हटा ही लेते हैं, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब यहां पे देखें तो 28 और 6 कितने हो गए, 34 हो गए भाई। मैं यहां कर देता हूं अब इसको sixty three by two minus seven by two और यहां कितना भाई 34 बन गया, प्लस का 34, कुछ भी नहीं तो 1 लगा लेते हैं हम, क्लियर है। अब इसका एलसीएम ले लें तो 2 एलसीएम आ गया, यहां से 63, यहां से 7 और यहां से कितना आ जाएगा 68, ठीक है। अब इसको सोल्व करें ये प्लस का है भाई, 68 प्लस का, तो 68 और 63 कितने हो गए, देखो 8 और 3 11, और ये कितना छह छह बारह और एक तेरह, 131 हो गया। 131 में से हमने 7 सब्ट्रैक्ट कर देना है तो कितना हो जाएगा 124, 124, 124 बाई टू, टू से करेंगे तो ये 6 और 2 कितना आ गया 62। यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। ये था भैया आपका क्वेश्चन नंबर 11, आप नोट कर लेंगे फ्रेंड्स। अब क्वेश्चन नंबर 12 देखेंगे भाई, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू इंटीग्रेट करना है एफ एक्स डी एक्स, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है हमने। क्वेश्चन में दिया है यूजिंग प्रॉपर्टी आपको ये करना है, तो प्रॉपर्टी यूज कर लेंगे भाई। यहाँ पे देखें where f x is equal to sine mod of x plus cos mod of x दिया है, ठीक है, एफ एक्स की वैल्यू ये दे रखी है। तो हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू करना है इंटीग्रेट, एफ एक्स दिया है, एफ एक्स को लिख लेते हैं sine mod of x plus cos mod of x, ठीक है, और ये dx किसके ये तो एफ एक्स की वैल्यू रख ली, dx किसके रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे ये भी लिखना है आपने, ठीक है। अब यहाँ पे देखें तो माइनस पाई बाई टू, यहाँ एक बात देखें आप, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू की बात हो रही है। अगर आप इसको ऐसे समझें, देखो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू की बात, अगर वैसे माइनस पाई बाई टू यहाँ होता है और प्लस का पाई बाई टू यहाँ होता है, या जीरो, अगर आपने प्लस में एंगल चलना है तो इधर और माइनस में चलना है तो इधर, इस बात को समझ ले पहली बात तो। दूसरी बात, अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, देखो मोड कहाँ लगा है, एक्स पे लगा है ना, कहाँ लगा है, एक्स पे, और एक्स के बारे में हमने पढ़ रखा है क्या भाई, एक्स होगा इफ एक्स ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होगा तो, ठीक है, और माइनस ऑफ एक्स लिखेंगे यदि एक्स लेस देन जीरो है तो। ये माइनस ऑफ एक्स, देखो आप क्या कहते हैं, मोड में कोई भी संख्या रखें आप, चाहे नेगेटिव रखें चाहे पॉजिटिव रखें, मान लो दो रखा तो दो आया, अगर मैं माइनस दो रखूंगा तब भी रिजल्ट क्या देता है, प्लस का दो देता है। वो कैसे आता है अब यहां से समझें आप, ये जो मैंने डेफिनेशन लिखी है यहाँ पे देखो, माइनस दो क्या है, जीरो से छोटा है, इसमें बात आ रही है इसकी, जीरो से छोटे का मतलब एक्स है, इसका मतलब नेगेटिव की बात हो रही है। और नेगेटिव में क्या करना है अपने को, नेगेटिव में ये प्लस कैसे आया हम ये समझा रहे हैं। नेगेटिव में क्या करना है, ये माइनस तो ये माइनस लगा लेना है आपने, और एक्स, इस एक्स की जगह अब यहां कौन काम कर रहा है, इसको इससे कंपेयर करें तो एक्स का काम माइनस टू कर रहा है, तो ये माइनस तो ये वाला और ये माइनस टू एक्स है, तो माइनस माइनस क्या हुआ, प्लस का टू आया। क्लियर भाई? तो इसको आपको समझ में आना चाहिए कि कैसे आता है ये। क्लियर? अब यहां पे हम बात करें तो देखो जीरो से छोटे के लिए अलग बात है और बड़े और इक्वल के लिए अलग बात है, तो हम इसको क्या कर लें, माइनस पाई बाई टू से जीरो पे आप ब्रेक कर लें, ठीक है, माइनस पाई बाई टू से जीरो पे ब्रेक कर लें। पहले तो एक काम कर लेते हैं, इनको ना अलग अलग Integration दे दें, मान लो अगर मैं इसको अलग अलग Integration दे दूं, साइन मोड ऑफ एक्स, ठीक है, d x plus minus pi by two से पाई बाई टू और cos mod of x d x. Clear है भाई? ठीक है। देखिए अगर आप एक साथ इसको रखना चाहते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, माइनस पाई बाई टू से जीरो ब्रेक करेंगे पूरे को, इसको फिर उसके अकॉर्डिंग लिखेंगे, ठीक है, और फिर उसके बाद में जीरो से पाई बाई टू पे जाएंगे, ऐसे भी आप सो कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने इसको पहले सेपरेट सेपरेट कर लिया, मतलब ये Integration इसके साथ भी है और इसके साथ भी है, ठीक है। अब यहाँ पे इसकी बात करें तो अब इसको हमने क्या करना है, ब्रेक करना है, माइनस पाई बाई टू से जीरो पे जाएंगे, ठीक है, और फिर क्या करेंगे प्लस, फिर जीरो से कहां जाएंगे भाई हम फाइनली पाई बाई टू पे। ये जो दिख रहा है अपना यहां तक, इसको दो हिस्सों में हमने तोड़ लिया, ब्रेक कर लिया जीरो पे। क्यों कर लिया? क्योंकि जीरो तक अलग कहानी होने वाली है इसकी और जीरो से ऊपर अलग कहानी से मतलब क्या है, माइनस पाई बाई टू से जीरो, सारी वैल्यू नेगेटिव देंगे तो एक्स की जगह क्या आएगा, नेगेटिव, नेगेटिव आएगा तो साइन ऑफ माइनस एक्स आएगा डी एक्स। क्लियर है भाई? देखो अगर अपनी नेगेटिव वैल्यू है, नेगेटिव वैल्यू का मतलब एक्स लेस देन जीरो है, तो कैसे लिखना है, मोड को हटा के माइनस ऑफ एक्स के रूप में, माइनस ऑफ एक्स के रूप में, वही तो लिखा है मैंने। क्लियर है? प्लस जीरो से पाई बाई टू मतलब बात कर रहे हैं हम जीरो से बड़े की, बड़े का मतलब देखो एक्स बड़ा है जीरो से तो मोड ऑफ एक्स को एक्स लिखना है, तो अब इसमें आप लिख देंगे, इसमें बात करेंगे साइन ऑफ मोड को हटा के एक्स लिखेंगे डी एक्स। क्लियर है भाई? इसको हमने तोड़ के ब्रेक करके लिख दिया है। प्लस अब आगे इसको, इसको भी दो तरह से कर ले आप। देखो इसको आप ब्रेक ना भी करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हमें पता है अगर कोस में नेगेटिव में भी आएगा तो कोस ऑफ माइनस थीटा तो प्लस कोस थीटा ही होना है, है ना। तो आप इसको यहां भी कर सकते हैं, और अगर आप इसको भी स्प्लिट करें तो भी कर लें, इसको भी तोड़ लें भाई, माइनस पाई बाई टू से जीरो, अब माइनस पाई बाई टू से जीरो करेंगे तो कहने का मतलब नेगेटिव की बात हो रही है, तो माइनस ऑफ एक्स लिखेंगे मोड में, तो cos of minus of x, ठीक है, डी एक्स। इसको अगले स्टेप में कोस एक्स लिख लेंगे क्योंकि हमें पता है cos of minus theta plus cos theta होता है। ये हो गया। प्लस फाइनली जीरो से अब कहां जाना है अपने को, जीरो से पाई बाई टू पे, इसको जीरो से पाई बाई टू में वैल्यू प्लस की बात हो रही है तो मोड को हटा के एक्स लिखेंगे, यानी cos of x d x. Clear है यहां तक? अब आगे देखें भाई, अब क्या करें, इसको हम लिख सकते हैं, ये क्या है, माइनस पाई बाई टू से जीरो की बात हो रही है और sine of minus theta minus sine theta होता है, तो माइनस मैंने बाहर लिख लिया sine of x d x plus zero से पाई बाई टू और sine x d x plus minus pi by two से जीरो और cos of minus theta plus cos theta होता है, यानी कि कोस एक्स डी एक्स लिख सकते हैं हम, प्लस जीरो से पाई बाई टू और कोस एक्स डी एक्स।
ठीक है भाई। अब इसको करना है हमने क्या, <clears throat> इंटीग्रेट, और इसकी वैल्यू रखनी है। तो देखें हम इसको इंटीग्रेट करेंगे, साइन एक्स का integration यहाँ पे माइनस है, यहाँ ऑलरेडी ये वाला चल रहा है बाहर। साइन एक्स का integration की अगर हम बात करें तो माइनस कोस एक्स आएगा। क्या आएगा, माइनस कोस एक्स। लिमिट क्या है इसकी, माइनस पाई बाई टू से जीरो, ठीक है, प्लस फिर इसका करें साइन एक्स का तो ये भी माइनस कोस एक्स आएगा। Integration कर रहे हैं भाई तो माइनस ही आएगा, जीरो से पाई बाई टू, ठीक है, प्लस कोस एक्स का integration करेंगे तो क्या आएगा, प्लस का साइन एक्स आएगा, प्लस का साइन एक्स, और लिमिट लगा देंगे माइनस पाई बाई टू से जीरो, प्लस कोस एक्स का integration करेंगे तो प्लस का साइन एक्स आएगा और लिमिट लगाएंगे जीरो से पाई बाई टू। क्लियर है भाई। अब यहां पे <clears throat> इसको आगे देखते हैं, देखो मैं यहां कर देता हूं इसको, देखिए भाई हम यहां करने की कोशिश करेंगे इसको, देखें अब यहां पे देखें तो हमने देखो अगर आप ये जो माइनस है इसको बाहर भी ले आएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि कांस्टेंट पे लिमिट का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। तो माइनस माइनस ये क्या हो जाएगा, प्लस, तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। और क्या चल रहा है, cos of x, cos of x, इस पे आपने लिमिट अप्लाई करनी है माइनस पाई बाई टू से जीरो। आगे है प्लस और माइनस, इस माइनस को भी बाहर ले आए तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, बीच में माइनस लग जाएगा, और कोस ऑफ एक्स और लिमिट क्या है भाई इसकी, जीरो से पाई बाई टू, जीरो से पाई बाई टू। आगे देखें plus sine x, sine x और इस पे लिमिट क्या है, माइनस पाई बाई टू से जीरो, प्लस आगे फिर है साइन एक्स और इस पे लिमिट क्या है, जीरो से पाई बाई टू, जीरो से पाई बाई टू। क्लियर भाई। अब बस इनमें लिमिट रख देंगे हम, तो upper limit minus lower limit, यहां पे क्या आ जाएगा, देखो यहां से cos zero minus cos of minus pi by two, भाई एक्स की जगह ही रखेंगे ना, upper limit minus lower limit, तो lower limit minus pi by two है तो एक्स की जगह रखेंगे, माइनस ये वाला माइनस, फिर ये आया माइनस अगर लगा रहे हैं तो ब्रैकेट लगा ले भाई, ठीक है। अब इसको लिखें कोस पाई बाई टू और minus upper limit minus lower limit यानी कोस जीरो, प्लस यहां लिखें साइन जीरो माइनस माइनस, देखो अपर लिमिट हो गई माइनस लोअर लिमिट, तो लोअर लिमिट क्या है, sine of minus pi by two, lower limit क्या है minus pi by two, plus ये sine upper limit sine pi by two और minus lower limit sine of zero. देखो इनके साथ मैंने ब्रैकेट नहीं लगाई है, क्यों नहीं लगाई भाई, क्योंकि प्लस में है तो प्लस में तो कोई फर्क पड़ना नहीं, अब माइनस में था इसलिए मैंने ये ब्रैकेट लगा ली है, ठीक है। इसको आप बड़ी ब्रैकेट बना लें ताकि क्लियरली दिखे, ठीक है। अब आगे देखें, Cos of zero, cos of zero क्या हो जाएगा भाई, कोस ऑफ जीरो की वैल्यू देखें, मैं अब इसको वैल्यू रख देता हूं बस सीधा, कोस जीरो की वैल्यू कितनी होती है वन, और यहां पे देखें तो कोस ऑफ, आप ये समझें कि ये cos of pi by two ही है, क्योंकि कोस ऑफ माइनस थीटा तो कोस प्लस कोस थीटा होता है, तो ये माइनस लगा के और cos of pi by two ही है, आप ये माने, ठीक है, कोस ऑफ पाई बाई टू। आप चाहें तो एक स्टेप और कर लेंगे, कोस ऑफ माइनस थीटा को कोस ऑफ प्लस थीटा लिख लेंगे, ठीक है, ये माइनस हट जाएगा बस यहां से, इसको प्लस नहीं कर देना है। कोस पाई बाई टू की वैल्यू कितनी होती है जीरो। अब आगे देखो माइनस, यहां बात करें तो कोस पाई बाई टू की value zero, minus cos zero की वैल्यू वन, प्लस साइन जीरो की वैल्यू जीरो, माइनस यहां sine of minus pi by two है, इसको आप देखें ये माइनस और sine of minus theta, minus sine theta होता है, तो इस माइनस को जब मैं माइनस ऑफ साइन थीटा लिखूंगा तो ये प्लस बन जाएगा भाई, और साइन पाई बाई टू बनेगा, minus sine of minus sine of theta, यानी कि माइनस तो प्लस बना चुका, अब बच गया क्या sine pi by two. Sine pi by two की वैल्यू कितनी होती है वन, और साइन पाई बाई टू ये रहा, इसकी वैल्यू वन और ये साइन जीरो पे जीरो। अब इसको सोल्व करें तो देखो वन ये रहा, जीरो कोई कहानी है नहीं, माइनस माइनस प्लस का वन यहां से आ गया, और प्लस वन प्लस वन कितना हो गया ये फोर, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। ये था भैया आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, आप नोट कर लेंगे फ्रेंड्स। अब इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन देखेंगे भाई, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है, माइनस फाइव से फाइव इंटीग्रेट करना है और x की power forty three plus mod of x d x, ठीक है। अब यहां पे देखें तो यहां भी हम अलग अलग कर लेते हैं इसको, i is equal to minus five से फाइव x की power forty three d x plus minus five से five mod of x d x, ऐसे लिख सकते हैं ना इसको। अब एक को I one नाम ले ले, अगर हम एक को आई टू ले लें तो आई कैसे आएगा, लेट कर लिया I one और इसको आई टू, तो I one plus I two कर देंगे तब फाइनली I मिलेगा भाई। तो I one जो है उसको सोल्व करके लाते हैं, I one क्या है अपना माइनस फाइव से फाइव एक्स की power forty three d x, ठीक है। अब यहां पे देखें तो हमें पता है माइनस ए से ए बन रहा है, यहाँ प्रॉपर्टी दिख रही है ना माइनस ए से ए, क्या प्रॉपर्टी पड़ी है हमने, मैं यहां बता देता हूं। सिंस माइनस ए से a f x d x जो है वो क्या होता है, देखिए आपने लिखनी भी है भाई ताकि अपना क्वेश्चन गलत हो जाए तो एटलीस्ट प्रॉपर्टी का नंबर मिले। तो ये क्या होगा, ट्वाइस ऑफ जीरो से a f x d x होगा, कब, यदि if f x is an is an even function. कैसा फंक्शन होगा, इवन फंक्शन। अब इवन फंक्शन से क्या मतलब है, that is इसका मतलब क्या है कि f ऑफ माइनस एक्स लेके चले और एफ एक्स अगर दे दे तो, तो वो इवन फंक्शन है। तो हमने इसके साथ ये कहानी करनी है और इसका रिजल्ट जीरो लिख देंगे कब, यदि एफ एक्स क्या है, ओड है, is an odd function. कैसा फंक्शन है? ओड फंक्शन, यानी कि f of minus x minus f x अगर दे तो हम बोलेंगे कि ये ओड है और इसका आंसर सीधा हमने क्या लिखना है, जीरो। ठीक है, अब यहां पे इसको इससे कंपेयर करें तो देखो ए का काम फाइव कर रहा है ना, और एफ एक्स का काम ये कर रहा है। एफ एक्स का काम कौन कर रहा है अपना, एक्स की पावर फोर्टी थ्री कर रहा है भाई। अब हम क्या करें, हमें ये आ, करेंगे या जीरो लिखेंगे, पहले ये चेक करना पड़ेगा कि इवन है या ओड है फंक्शन। ठीक है, इस प्रकार का क्वेश्चन हमने पहले भी देखा है। यहाँ पे <clears throat> देखें तो एफ ऑफ माइनस एक्स लेके चलेंगे दोनों केस में, चाहे इवन हो चाहे ओड हो, लेके माइनस एक्स चलना है, फिर देखना है कि एफ एक्स आता है या माइनस एफ एक्स। तो एक्स की ये एक्स को रिप्लेस एक्स के साथ क्या कहानी हो रही है, एक्स यहां लिखा गया और उसकी पावर फोर्टी थ्री। अब एक्स की जगह क्या आ गया, माइनस एक्स, इसकी पावर फोर्टी थ्री। अब ओड पावर है भाई, ये माइनस लग रहा है, इसका मतलब माइनस वन है, और माइनस वन की पावर फोर्टी थ्री होगी तो क्या आएगी, माइनस ही आएगी। भाई आप माइनस वन की पावर तीन ही करके देख लो तो माइनस आता है, यानी कि ओड पावर है तो माइनस ही आएगा, चाहे कितनी हो। तो यहाँ कितना बन गया, माइनस एक्स की पावर फोर्टी थ्री लिख सकते हैं इसको। ये माइनस एज इट इज और एक्स की पावर फोर्टी थ्री क्या है, एफ एक्स ही तो है। अब देखें तो एफ ऑफ माइनस एक्स लेके चले थे और माइनस एफ एक्स आया, इसका मतलब क्या हुआ, फंक्शन क्या है, ओड है। और इस ओड है तो क्या करेंगे, इसको सीधा जीरो लिखेंगे। इसकी कहानी, इसकी कहानी क्या लिखेंगे, जीरो। आप बोलेंगे since f x is an odd function, is an odd function, ये क्या है अपना ओड फंक्शन है, और ओड फंक्शन है तो therefore I one is equal to क्या हो जाएगा, जीरो। क्योंकि यहां आप अपनी बात लिख चुके हैं कि क्यों जीरो हो जाएगा, ओड फंक्शन है तो ये जीरो होगा और इवन है तो ये, ठीक है भाई। अब इसके बाद देखें, अब मैं बात करता हूं भाई किसकी, आई टू की। अब हम आई टू को सोल्व करते हैं, ठीक है। आई टू को सोल्व करें, इसके बाद आपने यहां से कर लेना है, ठीक है। आई टू, आई टू की बात करूं तो आई टू क्या है अपना, माइनस फाइव से माइनस फाइव से five mod of x d x. अब हमें पता है ये कि इसका टर्निंग पॉइंट जो है वो जीरो होने वाला है, तो आप माइनस फाइव से जीरो की बात करें और फिर जीरो से मोड ऑफ एक्स, हमने पीछे भी क्वेश्चन में बताया कि मोड ऑफ एक्स की क्या डेफिनेशन है, उसके अकॉर्डिंग अब यहां करना है। देखो मोड ऑफ एक्स की अगर बात करें तो x यदि x greater than equal to zero और माइनस एक्स यदि x less than equal to sorry less than zero, इसमें इक्वल नहीं आएगा भाई, ठीक है। तो यहां पे क्या करेंगे, माइनस फाइव से जीरो पे ब्रेक करेंगे और माइनस प्लस फिर क्या करेंगे, जीरो से फाइव पे जाएंगे लास्ट, ठीक है। अब यहां बात करें माइनस फाइव से जीरो की, यानी कि नेगेटिव की वैल्यू रखेंगे, एक्स क्या है जीरो से छोटा है तो आपने मोड हटा के माइनस एक्स लिखना है, तो इस मोड को हटा के माइनस एक्स लिख दूं तो ये माइनस बाहर लिख देता हूं एक्स डी एक्स।
प्लस, अब देखिए भाई जीरो से फाइव पे बात करें तो जीरो से फाइव पे, जीरो से फाइव का मतलब जीरो से बड़े की बात हो रही है, यानी कि मोड हटके क्या आएगा, प्लस का एक्स आएगा, तो यहां लिखिए प्लस एक्स के साथ, ठीक है, dx। अब इसको आप इंटीग्रेट कर देंगे, इसमें लिमिट रखेंगे, तो यहाँ क्या है, ये माइनस बाहर चल रहा है, ये क्या हो गया इसका integration x square by two, इस पे लिमिट अप्लाई करनी माइनस फाइव और ये जीरो प्लस इसका हो गया एक्स स्क्वायर बाई टू और इस पे लिमिट अप्लाई करेंगे जीरो और फाइव। यहाँ पे अब देखो यहाँ स्पेस नहीं है, ठीक है भाई, तो चलो मैं यहाँ कर देता हूँ। यहाँ पे अगर हम बात करें और यहाँ की बजाय तो ये खाली पड़ी है भाई, यहीं कर लेते हैं। देखो आपने पहले यहाँ तक कर लेना है, ये तो साइड में लिखेंगे ही, और फिर ये किया है मैंने अब यहाँ लास्ट में यहाँ, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप आपको ध्यान रखना है कब कौन सा मैंने पहले किया है कौन सा बाद में किया है, वैसे आपने इसको जोड़ लेना है। अब यहां से देखें भाई आई टू चल रहा है ना अपना, आई टू, अब लिमिट अप्लाई करें तो माइनस तो बाहर रहे अपना ओवरऑल। अब यहां पे लिमिट जीरो अप्लाई करेंगे तो जीरो हो गया, zero minus lower limit minus five रखेंगे तो माइनस फाइव का स्क्वायर प्लस का ट्वेंटी फाइव आएगा, तो ट्वेंटी फाइव बाई टू आ जाएगा, ये टू है, प्लस यहां पे आप रखें तो पांच रखेंगे तो पांच पांच पच्चीस, ट्वेंटी फाइव बाई टू आएगा, और माइनस लोअर लिमिट जीरो रखेंगे तो जीरो जीरो लिखने की अपने को कोई आवश्यकता है नहीं, लिखें तो लिख दें। यहां से कितना है माइनस माइनस प्लस का ट्वेंटी फाइव बाई टू और यहां से भी प्लस का ट्वेंटी फाइव बाई टू, तो ये कितना हो गया पच्चीस पच्चीस पचास, पचास को दो से भाग देंगे तो कितना आएगा पच्चीस। यानी कि अगर आई की बात करें तो आप क्या कहेंगे I one plus I two से ही तो फाइनली आई निकलना था। देखो ये रहा, तो आई वन कितना निकाला हमने जीरो जीरो, और आई टू की वैल्यू कितनी निकली ट्वेंटी फाइव, तो ये कितना आ गया आई ट्वेंटी फाइव। यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा भाई। देखिए किसी स्टूडेंट के माइंड में ये भी डाउट आ सकता है कि क्या हम इसको प्रॉपर्टी से नहीं कर सकते थे। प्रॉपर्टी से मतलब देखो लगी तो यहां भी प्रॉपर्टी है, वैसे देखें तो भाई ए से सी और सी से बी की प्रॉपर्टी लगी है जो हमने आपको बताई है, ठीक है। अब यहां पे दूसरा अगर प्रॉपर्टी इस वाले की बात करें माइनस ए से ए की, तो आप ये भी लगा सकते थे, इसमें आप माइनस ए से ए करते, एफ एक्स का काम ये करता मोड ऑफ एक्स, तो एफ एक्स को अगर आप माइनस एक्स भी लेके चलते तो एफ एक्स आता प्लस का, एफ एक्स आता मतलब इवन फंक्शन होता, और इवन फंक्शन होता तो हमें ये करना पड़ता, यानी कि इसको लिखते आप ट्वाइस ऑफ करके जीरो से फाइव और एक्स डी एक्स, आप क्या लिखते ट्वाइस जीरो से फाइव और एक्स डी एक्स। अब आप इसको सोल्व करते तब भी कितना आंसर आता ट्वेंटी फाइव ही आता। आप ये वे भी कर सकते हैं भाई, ठीक है, ये करें तो ये कर लें, ये करें तो ये वाला कर लें, ठीक है। ये था भैया आपका लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो समझ आ रही है तो प्लीज आप हमारी मेहनत को देख के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आपने नहीं किया है तो। आप हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, हम आपको पूरा सिलेबस इसी प्रकार बोर्ड पे करवाएंगे, आप बस हमें सपोर्ट करते रहिए। Thanks for watching my videos.